नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल वेदिक दृष्टी पर दोस्तों अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें वर्ष 2023 का सबसे बड़ा और आखरी भयंकर सूर्य ग्रहन 14 अक्टूबर 2023 को लगने जा रहा है दोस्तों इस बार का सूर्य ग्रहन भारत में और कई राशियों पर भयंकर प्रभाव डालने वाला है क्योंकि ये इस वर्ष का आखरी सूर्य ग्रहन शनिवार के दिन पढ़ रह जिस वजह से शनिदेव कई राशियों पर अपना भयंकर प्रभाव डालने वाले हैं वही कई राशियाओं ऐसी है जिनकी इस सूर्य ग्रहन के से किस्मत चमकने वाली है और उनकी लौटरी लगाने वाली है तो आखिर कौन-कौन सी है वह राशियाओं जिनका भाग्य उद जिनको आपको करने से बचना चाहिए और गर्भवती महिलाओं को क्या सावधानियां बरतनी चाहिए ये भी आज की इस वीडियो में विस्तार पूर्वक जानेंगे तो दोस्तों वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और यदि आप भी जीवन में सूर्य देव की पाना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले और कमेंट में ओम सूर्य देवाय लिखना ना भूले दोस्तों इस ग्रहन के प्रभाव से देश में काफी ज्यादा प्रभाव देखने को मिलेगा जैसे कि तूफान भूकंप जैसी प्राक्र पर पड़ेगा उनके बारे में हम आपको विस्तार से बताएंगे हम आपको सारी जानकारी देंगे इसके साथ ही ये भारत के कौन से हिस्से में दिखाई देगा और किन किन देशों में भी दिखाई देगा ग्रहन कल का सूतक काल का समय और ग्रहन काल में बढ़ती जाने वा और क्या नहीं करना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं दोस्तों, तो आपको निश्चित तोर पर इसका शुब परिणाम देखने को मिलेगा और साथ ही साथ अपने जीवन में चली आ रही किसी भी प्रकार के कष्ट और समस्याओं से आप छुटकारा पा सकते हैं। यह छह राशियों पर देखा जा सकता है। आपको बताना चाहेंगे कि 14 अक्टूबर को पढ़ने वाला वर्ष 2023 का असर भारत सहित कई देशों पर पढ़ेगा। यह आस्ट्रेलिया, अमेरिका, साउथ अफ्रिका और एट्लैंटिक कई देशों में देखने को मिलेगा। अगर 34 मिनिट से ही प्रारंब होगा। दोस्तों, सूतक काल में यानि बच्चे और रोगी जो बीमार अवस्था में पड़े हुए हैं, इन्हें छोड़कर अन्य किसी को भी भोजन नहीं करना चाहिए। इस दोरान खाने पीने के पदार्थ में तुलसी दल रखना चाहिए साथ ही साथ दोस्तों, इस समय गर्भवती महिलाओं को लिक्विड के अलावा कुछ भी सेवन नहीं करना चाहिए। उनको घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए। यहां तक की चौकट और दहलीज भी नहीं लांगना चाहिए। साथ ही सुई कैंची चाकू छुरी का इस समय यानि जो धारदार वाली जो चीज है उनका प्रयोग नहीं करना चाहिए। वर्जित है यानि जो काटने वाली चीज हो उसको बिलकुल नहीं छूना है। ग्रहन ग्रहन का सुतक काल लगता है दोस्तों खासकर वर्श 2023 का यह दूसरा सूर्य ग्रहन लग रहा है और इस सूर्य ग्रहन का सूतक काल भी लगेगा जिसका असर यानि चीज सबी राशियों पर देखा जा सकता है। लेकिन खासकर दोस्तों ये जोче राशियां हैं या बहुत भाग्यशाली साबित होने वाली है इनको धन का अमबार मिलने वाला है यानि धन का खजाना मिलेगा साथ ही साथ यह करोडपती भी बनने वाली है जरूरतमंद लोग दोस्तों इस सूर्य ग्रहन में दान करना आपके लिए शुभ माना जाएगा सूतक काल में कोई भी शुभ कार्य बिलकुल नहीं कर सकते और ग्रंथों के अलावा सूतक काल में पूजा पाठ और देवी देवताओं की तो मूर्ती को भी छूना वर्जित है इस दोरान कोई भी शुभ काम बिलकुल ना करे अशुभ माना जाता है दोस्तों सूर्य ग्रहन म अशुभ प्रभाव से बचने के लिए आपको अपने जीवन में महत्वपूर्ण मंत्रों का भी आपको जाप करना चाहिए जैसे कि महामृत्युन जय इस मंत्र का जाप करें इससे आपको काफी फाइदा होगा इस दोरान आप दान कर सकते हैं जैसे कि अनाज वगेर है का और दोस्तों इसमें तुलसी के पत्ते का आप सेवन कर सकते हैं दोस्तों वर्ष 2023 का यह लगने वाला सूर्य ग्रहन आपके जीवन में काफी ज्यादा प्रभाव डालने वाला है और यह आपके जीवन में पैसे से जुड़े धन से जुड़ी कोई भी समस्याएं हो आपको छुटकारा दिलाने वाला होगा परन्तु ये सूर्य ग्रहन हमारे देश के लिए काफी महत्वपूर्ण रहने वाला है तो दोस्तों चलिए अब हम जान लेते हैं एक एक करके सभी ये सूर्य ग्रहन से जान लेते हमारे एक किरी महत्वपूर्ण रहने वाला है इस सूर्य ग्रहन वरिशब राशि वालों को शुब परिणाम प्राप्त होगा ये सूर्य ग्रहन आपके धन की आय को बढ़ा सकता है इस सूर्य ग्रहन में आपको कुछ सावधानियां मोभी बरतनी है सूर्य ग्रहन के प्रभाव से आय के नय नय अवसर आपको प्राप्त होंगे और किसी नौकरी के लिए किया गया प्रयास आपको सफलता दिला सकता है विशब राशी वाले जातकों के लिए यह समय बेहतरीन साबित होगा सामाजिक स्थिती मजबूत होगी, लोगों से आपका मेल मिलाप होगा लोग प्रियता आपकी ही होगी, लोगों के प्रती आपको खुशियां तो प्राप्थ होगी, साथ ही साथ सहयोग भी प्राप्थ होगा दोस्तों, अगली जो राशी आती है, वह राशी है, मकर राशी जी हाँ दोस्तों यहाँ पर यदी हम बात करें मकर राशी वालों की तो यदी आप निवेश करना चाहते हैं यदी आप पैसा लगाना चाहते हैं व्यवसाय में तो आपके लिए यह समय बहुत ही अच्छा और सफलता दिलाने वाला समय कहां जा सकता है आपको धन दौलत की प्राप्ती होगी आप कई प्रकार शुब कार्य करने की कोशिश भी कर सकते हैं आपकी कोशिशें रंग ला सकती हैं आपको अपने कार्यक्षेत्र में कार्यस्थल में नई जिम्मेदारी भी मिल सकती है आपकी प्रशंसा होगी आप अपने पुराने मित् की मुलाकात हो सकती है आप अपने आपको स्थापित करने में सफलता हासिल करेंगे अगली जो राशी आती है वह है कन्या राशी जी, हाँ दोस्तों बैंक से, यानि की लोन आपको मिल सकता है साथ ही साथ अपने स्वस्थे का विशेश ध्यान रखे और दोस्तों अचानक से आये के नए नए स्रोत सामने आ सकते हैं आपकी जमीन जायदात से जुड़े मामले में फैसला आपके पक्ष में आएगा आपकी आर्थिक स्थिती कन्या राशी वालों मजबूत होने वाली है राजनीती से जुड़े लोगों को बहुत लाब होने वाला है उच्च पद की प्राप्ती हो सकती है और आपको किसी पार्टी में प्रशंसा प्राप्त होगी साथ ही साथ नई जिम्मेदारी भी मिलेगी और आप अच्छे से कार्य भी कर है तो इसकी प्रशंसा बढ़ेगी दोस्तों अगली जो राशी आती है दोस्तों वह है मिथुन राशी मिथुन राशी वाले जातकों के खर्चों में थोड़ी सी वृध्ध देखने को मिल सकती है लेकिन जरूरत पैसों की पड़ रही है तो आपको अचानक से कहीं से धन का भी लाब हो सकता है जो की आपकी आर्थिक स्थिती को मजबूत या सुधारने में काफी अहम साबित होगा दोस्तों आप अपने जीवन में सफलता के नए नए कीरतिमान स्थापित करेंगे दोस्तों राशी वाले जातकों की प्रेम संबंध में काफी मधुरता बनी रहेगी कार्यस्थल पर चल रहे वाद विवाद खत्म होंगे और आपके लिए ये महत्वपूर्ण ग्रहन रहने वाला है अशुब प्रभाव से बचने के लिए आपको शिवाय मंत्र का जाप करना चाहिए साथी साथ यह समय आपके लिए नए अवसरों को लेकर आ रहा है आपके अपने स्वास्थ्य को लेकर भी थोड़ा सा चिंतित रहना पड़ सकता है वही दोस्तों यहाँ पर कुछ समस्याएं आपको परेशान कर सकती है और उन समस्या आप बाहर भी निकाल सकते हैं को इस ग्रहन के दौरान बेहद सावधान रहने की आवश्यक्ता है। साथ ही साथ इनको धन से संबंधित चीजों का लाब होने वाला है। यदि आप पैसा कहीं लगते हैं जैसे लौटरी सटा शेयर मार्केट में तो आपको लाब मिलेगा। साथ ही साथ दोस्तों आपको आम सूर्य ग्रहन के प्रभाव से आपकी वित्तीय स्थिती पर भी प्रभाव पढ़ सकता है। जो कि आपकी आर्थिक स्थितियों को सुधारने में सहायता करेगा, आपको किसी भी प्रकार का बदलाव या फिर किसी भी प्रकार की दिक्कतों का सामना करना पढ़ सकता है। दो आपनी संतान को लेकर चिंतित थे, लेकिन संतान की तरक्की से आपका मन प्रसंद रहेगा, वाद संबाद भी आपका लोगों के साथ होगा, आपके वरिष्ठ अधिकारी या जिन लोगों से प्रोफेशनल संबंध है, उनसे संबंध बनाए रखने की जरूरत है, संतान के से आप बेहत खुश नजर आ रहे हैं, और संतान की तरक्की से भी यह ग्रहन आपके लिए धनूराशिवालों शुब साबित होगा, आपको ये ग्रहन धन से संबंधित कई चीजों में मुनाफा देगा, यहां तक की गुप्त धन आपको दिला सकता है, यहां तक की किसी आपको दुर्गटनाओं से बचाना है, आपको किसी भी लेन देन से बचना पड़ेगा, लेन देन के मामले में सतर्क रहे, कर्ज उधर बिलकुल ना दे, हालांकि आपको रुका हुआ बसा हुआ धन मिलने की योग्य बना रहे है, धन दौलत में वृद्धि होगी, आपके धन में आय में बढ़ोतरी हो सकती है, आप बिना किसी नौकरी के भी धन कमा सकते हैं, लोगों के बीच आपकी लोग प्रियता बढ़ेगी, सोच समझ कर का कुछ में रहने वाला है, लेकिन फिर भी मित्रों के साथ मनमुटाव हो सकता है, कोई अपना ही आपके साथ धोखा कर सकता है, तो कुल मिलाकर कुछ चीज आपके लिए बेहतर है, कुछ चीज नहीं है, उसे आपको बेहतर करने की आवश्यक्ता है, सूर्य ग्रहन सूर्य से संबंधित मंत्रों का जितना हो सके उतना जाब करिए और दोस्तों सूर्य से संबंधित आप जैसे की पुराणों या उनकी कथा वगेर है पढ़िए दोस्तों आपको इस समय और कुछ भी नहीं करना है सिर्फ मित्रों का जाब करें मंत्र स्तोत्र का जाब करें यानि ग्रंथ लेकिन जियोतिष शास्त्र में इसका विशेश महत्व बताया गया है। इसलिए सूर्य ग्रहन के समय हनुमान चालीसा का पाठ करें और कुश के आसन पर बैठ कर तुलसी माला से लाक्षमी नरयाना मंत्र का जब करें। एसे में ग्रहन के समय सफेद वस्त्र पहन कर श्री सूक्त का पाठ करें। साथ ही ग्रहन के समय या बाद में सफेद चीजें जैसे दही दूद शक्कर सफेद कपड़े का पूर खीर आदी का दान अवश्य करें। और धन धान्य की कभी कमी नहीं होगी। करक राशी करक राशी के स्वामी चंद्रमा है। ऐसे में ग्रहन के समय रम रक्षा स्तोत्र का पाठ करें और अव्यक्त रूप में नम मंत्र का 108 बार जप करें। साथ ही ग्रहन या बाद में सफेद चीजें जैसे मोती सफेद कपड़े, शक्कर चावल दूद या दूद से बने मिश्ठान। आदी चीजों का दान करें। ऐसा करने से जीवन में सम्रिध्य आएगी और मन में हमेशा शान्ति रहेगी। सिंह राश सिंह राशि के स्वामी ग्रहों के राजा सूर्य है ऐसे में ग्रहन के समय कनकधारा स्तोत्र का पाठ करें। और क्लीन ब्राहमने जगधा धाराईये नम मंत्र का जप करते रहें। साथ ही आज रात होते समय पाँच बादाम और पाँच मूली सिरहाने रखकर सोए और सुबह उठकर ग्रहन से पहले मंदिर में दान कर दे। ग्रहन के बाद गुड गेहूं तांबे के बरतन लाल्व नारंगी कपड़े आदी चीजों का दान करें। ऐसा करने से जीवन के सभी कष्ट दूर होंगे और जीवन में सूर्य समान तेज आएगा। कन्या राशी के बुद्ध ग्रहन ऐसे में ग्रहन के समय कुश के आसन पर बैठकर तुलसी माला से मंत्र जप करें और अडितिया ह्रदय स्तोत्र का पाठ करें। साथी ग्रहन के समय या बाद में हरी मूंग डाल, कांसे के बरतन गाय को हरा चारा खिलाए हरी सब्जयाई। हर कपडे हरे फल आदि चीजों का दान करें। ऐसा करने से नौकरी व व्यवसाय में उन्नती होगी और शुभता बनी रहेगी। तुला राशी तुला राशी के स्वामी शुक्र ग्रह सूर्य ग्रहन के समय ओम तत्व निरंजनाएं। तारक रामायन नम्मंत्र का जब करें और रामचरित्र मानस का पाठ करना उत्तम रहेगा। साथ ही ग्रहन समय या बाद में सफेद चीजें जैसे खीर, दही, शक्कर, दूद, सफेद, कपडे, कपूर, आदी का दान अवश्य करना चाहिए। ऐसा करने से भौतिक सुख सुविधाओं में व्रिद्ध होगी और अटके धन की प्राप्ती होगी। व्रिष्चिक राशी के स्वामी मंगल ग्रह, सूर्य ग्रहन के समय एउम, नारायंत, सुरसिंगाइनम, मंत्र का तुलसी माला से जप करें और महा भारत का पाठ करें। साथ ही ग्रहन के समय या बाद में मेश राशी की तरह ही गेहूं। मसू, दाल, गुड, लाल, वस्त्र, फल, आदी चीजों का दान करना शुब रहेगा। ऐसा करने उर्जावान महसूस करेंगे और जीवन में हर आगे रहेंगे। धनु राशी, धनु राशी के स्वामी, देवताओं के गुरु ब्रहस्पती हैं। ऐसे में ग्रहन के समय श्रीमत भागवत गीता का पाठ करें और मंत्र का तुलसी माला से जप करते रहें। साथ ही ग्रहन के समय या बाद में पीले रंग की चीज़ें जैसे पीले फल चना दाल, पीले, कपड़े, बेसन, केसर, हल्दी, गुड, आदी चीजों का दान करें। ऐसा करने से धन और वैभव में व्रिध्य होगी और हर कार्य में सफलता मिलेगी। मकर राशी राशी के स्वामी, न्याय के देवता शनी देव है। ऐसे में ग्रहन के समय मकर राशी वाले सुन्दर कांड का पाठ करें और ओम श्री वतसलायनम मंत्र का जप करते रहें। साथ ही ग्रहन के समय या बाद में शनी से संबंधित चीजें जैसे काला छाता कंगा काले या नीले ठड़े सरसों का तेल, तिल लोहे के बरतन आदी चीजों का दान करें, ऐसा करने से शनी के अशुभ प्रभाव से मुक्ति मिलती है और उनके आशीरवाद से हर समस्या होती है कुम्भ राशी के स्वामी भी शनी देव है ऐसे में ग्रहन के समय हनुमान चालीसा या शिव चालीसा का पाठ करें और श्री उपेंद्र मंत्र का जब करते रहें साथ ही ग्रहन के समय या बाद में शनी से संबंधित चीज़ें जैसे लोहे के बरतन, कपडे गरीब वजरूरत मंद की मदद किसी को भोजन कराए ऐसा करने से ग्रहों का अशुभ प्रभाव दूर रहता है और जीवन में शुभता बनी रहती है मीन राशी मीन राशी के स्वामी गुरु ग्रह है ऐसे में मीन राशी वाले ग्रहन के समय रामचरित्र मांस के अरण्य कांड का पाठ करें और ओम क्लियर उद्रताएं और धारने नम मंत्र का जप करें साथ ही ग्रहन के समय या बाद में कुट्टे को रोटी दें, पीले, फल, पीले, कपड़े, चना, दाल, केसर, बेसन, हल्दी, गुड आदी चीजों का दान करना उत्तम रहेगा। ऐसा करने से जीवन में धन धान्य की कमी नहीं होगी और नौकर व व्यापार में उन्नती होगी। आशा है कि आज की इस प्रस्तुती में बताई गई जानकारी आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक अवश्य कर दें। वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए।